Hello students and welcome back to Khatri Educare. आज हम करने वाले हैं जो हमारा टॉपिक चल रहा था addition और जो subtraction हम जो कर रहे हैं टू डिजिट्स एंड थ्री डिजिट्स, उसमें हमारा टॉपिक है subtraction एंड addition के फैक्ट्स। अभी तक हमने क्या किया है, addition किया, subtraction किया, किसका किया, टू डिजिट और थ्री डिजिट के नंबर्स का। उसके बाद में फिर हमने चेक किया कि जो subtraction हम लोग करते हैं वो सही है कि नहीं है, वो किया हमने चेक बाय addition मेथड। अब बारी आती है subtraction और addition के फैक्ट्स। इसका मतलब ये है कि जब आप कोई नंबर्स को ऐड करते हैं तो वो addition करने पर आपको सम मिलता है। जैसे कि देखिए ये वन नंबर और ये टू नंबर, जब इन दो नंबर को आप ऐड करेंगे तो ऐड करने पर क्या मिलेगा, इन दोनों का सम मिलेगा। तो ये जो सम है वो सही है या नहीं है दो नंबर को मिलाने से, उसको हम आज पढ़ेंगे कैसे subtraction और addition के फैक्ट से। ये कैसे होता है, अब ये जो दो नंबर है आपने ऐड किए, ठीक है, अभी ऐड करने पर आपको सम मिला। इसका चेक करने का मेथड है कि आप सम में से सबसे पहले जो फर्स्ट नंबर है उसको minus कीजिए, तो यहां पर आपको मिलेगा ये जो सेकंड नंबर है ये, और जब सम में से आप minus करेंगे सेकंड नंबर को तो आपको मिलेगा फर्स्ट नंबर, यानी कि ये। इसका मतलब आपने जो सम किया है, addition किया है, वो एकदम सही है। इसको समझते हैं एग्जाम्पल से, तो वो आपके लिए बहुत ही इजी रहेगा। यहां पर आपको दिया है क्या कि आपको ऐड करना है किसको, 55 प्लस 38 को। तो ये भी दो डिजिट का नंबर है और यहां पर ये भी एक दो डिजिट का नंबर है, ठीक है। तो अब क्या करना है आपको, वंस करना है और ये टेंस का प्लेस। अब 55 38 यहां पर लिखना है, 8 आएगा वंस में, 3 आएगा टेंस में, और क्या करना है, प्लस का साइन लगाना है, ठीक है। अब क्या करते हैं, सबसे पहले वंस के प्लेस को लेते हैं, वंस का प्लेस फॉर addition सबसे पहले। तो यहां पर क्या दिया है, 5 दिया है प्लस 8 दिया है। 5 प्लस 8 कितना होता है, 13 आता है। ये 13 हो गया वंस, या फिर 1 टेंस प्लस 3 वंस, तो 3 पे ये वंस पे क्या आएगा 3, और ये 1 टेन का जाएगा कैरी में। अब टेंस पे क्या है, 5 प्लस 3 कितना होता है, 8। 8 के बाद में 1 कैरी का, तो क्या मिला नाइन। तो 55 प्लस 38 कितना मिला? 93। अब इसको कैसे चेक करते हैं? देखिए सम तो हमने कर लिया, 93 सही है या नहीं है, इसके लिए क्या करते हैं, सबसे पहले हम ये जो 93 है इसको दो जगह लिखते हैं। मैंने क्या बताया था, जो सम है उसमें से सबसे पहले एक नंबर को आपको सब्ट्रैक्ट करना है तो दूसरा मिलेगा, फिर दूसरे को करोगे तो फर्स्ट नंबर मिलेगा। तो ये वंस और ये टेंस, यहां पर मैं लिखता हूं ये वंस और ये टेंस। अब दोनों जगह में इनका सम जो है 93, 3 वंस में और 9 टेंस में, 3 वंस में, 9 टेंस में, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट नंबर क्या है, 55, तो 5 और 5, ठीक है। अब इसको करूंगा मैं सब्ट्रैक्ट सम में से, सेकंड नंबर 38, तो ये 8 और ये 3 minus करूंगा सम में से, ठीक है। अब क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करने के लिए वंस में क्या दिया है, 3 minus फाइव। अब 3 छोटा है 5 बड़ा है, क्या करेंगे, रीग्रुपिंग, यानी कि 9 टेंस है और 3 वंस है। यहां पे क्या करेंगे, इसको करेंगे 8 tens plus 1 tens plus 3 ones. ये 8 टेंस प्लस ये 10 वंस प्लस 3 वंस मिलके क्या बन जाएगा, 13 वंस, ठीक है। अब ये 13 में ये 3 है, यहाँ पे 13 और जो 9 की जगह 8। अब 13 minus फाइव कितना मिलेगा, 8 मिलेगा। 8 को यहां लिख दीजिए। सेकंड में 8 minus फाइव कितना होता है, 3 होता है, 38। क्या मिला, ये सेकंड नंबर, ठीक है। अब वैसे ही क्या था, 93 minus 38, अगेन यहां पे पहले वंस का प्लेस 3 minus एट, 3 छोटा है 8 बड़ा है, तो क्या करेंगे यहाँ पे 9 टेंस और ये 3 वंस। अगेन ये क्या बनेगा यहाँ पे, ये सेम यहाँ पर 8 टेंस प्लस 13 वंस, और वंस में 13 टेंस में 8। अभी 13 minus एट, देखिए 13 minus एट करेंगे तो मिलेगा 5, और जब 8 minus थ्री करेंगे तो मिलेगा 5। क्या मिला, 55। यानी कि जब 93 जो इनका सम आया है उसमें से जब हमने 55 को minus किया तो 38 यानी कि सेकंड नंबर मिला। ये जो दो नंबर है ऐड करते हैं तो इनको बोला जाता है एडेंड्स।
तो एक एडेंड को लेस minus किया, सब्ट्रैक्ट किया तो दूसरा मिला, और जब दूसरे को minus किया, सब्ट्रैक्ट किया तो पहला एडेंड मिला। इसका मतलब यहाँ पर हमने जो ये सम किया है ये सम एकदम करेक्ट है। तो जो addition और subtraction के जो फैक्ट होते हैं उन फैक्ट से हमने जो सम किया है उसको हम चेक कर सकते हैं कि वो सम सही है या फिर नहीं है। अब यहाँ पर एक और एग्जांपल लेते हैं। आपको ऐड करना है 101 एंड 69, ये 3 डिजिट ये 2 डिजिट। तो क्या करेंगे, ऐड करने के लिए वंस, टेंस, फिर हंड्रेड्स, 101, ये 1 वंस में, 0 टेंस में, 1 हंड्रेड्स में, और ये 69, 9 आएगा वंस में, 6 आएगा टेंस में और प्लस करना है। ठीक है, अब क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले वंस को लेंगे, 1 प्लस 9 कितना होता है 10, 10 वंस या फिर 1 टेंस और वंस में 0, तो ये 0 लिखेंगे यहां पर, ये 1 टेंस 1 जाएगा कैरी में। अब बारी आती है ये टेंस की। टेंस में क्या है, 0 प्लस 6, 0 प्लस 6 कितना हुआ 6, 1 कैरी है प्लस 1 तो 6 प्लस 1 7, आप यहां लिख दीजिए 7। अब बारी आती है हंड्रेड्स की। हंड्रेड्स में क्या है, 1 है, यहां पर कुछ नहीं है, या तो 0 लिखिए या नहीं लिखिए, तो 1। अब क्या मिला आपको यहां पर, इसका सम 170। अब क्या करना है हमें यहां पर, इसको चेक करना है। तो क्या करेंगे, हंड्रेड्स, टेंस, वंस, ये वंस, टेंस और ये हंड्रेड्स। सम क्या है 170 और यहाँ पे 170। क्या करना है, एक बार एक नंबर को minus करना है, यानी कि ये 101 इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। दूसरी बार क्या करेंगे, ये 9 और ये 6, 69 को सब्ट्रैक्ट करेंगे। ठीक है, तो अब यहां पर कैसे करना है, सबसे पहले लेते हैं इसको। अब यहां पर 0 minus 1, ये छोटा है ये बड़ा है, तो क्या करेंगे, regrouping 7 tens plus 0 ones, ये क्या बनेगा 6 tens plus 1 tens plus 0 ones, या फिर 6 टेंस प्लस 10 वंस, ये तो 0 है तो वंस में 10 और टेंस में 6 आएगा। अब वंस की देखिए, वंस में 10 minus 1, अब 10 minus 1 कितना होता है, 9 होता है, यहां पर आप लिखिए 9। अब टेंस में क्या है, 6 minus 0, 6 minus 0, किसी भी नंबर में 0 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वही नंबर फिर से मिलेगा।
सिक्स। अब बारी आती है हंड्रेड में। हंड्रेड में क्या है? One minus one, one minus one कितना होता है? जीरो। किसी भी नंबर में अगर उसी नंबर को, सेम नंबर को सब्ट्रैक्ट किया जाता है तो क्या मिलता है? जीरो आता है। तो ये जीरो लिखिए या ना लिखिए, क्या मिला? सिक्सटी नाइन। और ये सिक्सटी नाइन क्या है? ये सेकेंड एडेंड है। ठीक है, अब बारी आती है वन सेवेंटी में से ये जो सेकेंड एडेंड है इसको सब्ट्रैक्ट करना है। इसको सब्ट्रैक्ट करने पे देखिए अगेन जीरो minus नाइन, ये छोटा नंबर ये बड़ा नंबर, रीग्रुपिंग, रीग्रुपिंग में क्या मिलेगा? यही मिलने वाला है। तो यहां पर टेंस, यहां पर सिक्स आएगा। तो वंस में क्या है? Ten minus nine, ten minus nine one, one को यहां लिख दीजिए। उसके बाद बारी आती है टेंस की। टेंस में क्या है? सिक्स minus सिक्स क्या होगा? जीरो। किसी नंबर में अगर उसी नंबर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो, ये जीरो, ये वन है, यहां पर कुछ नहीं है, वन लिख दीजिए। आप जीरो लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो क्या मिला? वन जीरो वन। मतलब ये जब जो सम आया है वन सेवेंटी, उसमें से फर्स्ट एडेंड को इसको सब्ट्रैक्ट किया तो सेकंड एडेंड मिला, और जब सेकंड एडेंड इसको सब्ट्रैक्ट किया तो क्या मिला? फर्स्ट एडेंड मिला। तो यहां से हम हमने जो सम किया है वो सही है या नहीं है इसको चेक किया जाता है। आप इसकी प्रैक्टिस करना। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके दो या तीन जो क्वेश्चंस लेंगे और उसकी प्रैक्टिस कराएंगे। आशा करता हूं कि ये जो मैंने आपको आज जो addition और subtraction के फैक्ट्स करवाए हैं ये अच्छे से समझ में आए होंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.